दोस्तों, अब आपके गन्ने की फटाफट लंबाई बढ़ेगी, वो भी 7 दिन में। आपको एक ऐसा Formula बताएंगे, यदि आपने इसका प्रयोग कर लिया तो आपके गन्ने की लंबाई 7 दिन में काफ़ी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, इसी प्रकार के और धमाकेदार वीडियो चैनल पर आने वाले हैं। उन वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। दोस्तों, यदि आपका गन्ना बढ़ नहीं रहा है, आपने सारे प्रयास कर ले और आपकी प्रयास के बावजूद भी गन्ने की लंबाई नहीं बढ़ रही है, तो दोस्तों इसके लिए आपको 5 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है जिब्रेलिक एसिड, जो पाउडर वाला होना चाहिए, शुद्ध टेक्निकल वाला होना चाहिए। और दोस्तों 1 किलो लेना है आपको एन पी के 19 19 19 या एन पी के 20 20 20, इनमें से आप कोई सा भी ले सकते हैं और 1 किलो के हिसाब से आपको लेना है। अब दोस्तों आपको तरीका बता देते हैं। जब आप ये जिब्रेलिक एसिड की डिब्बियाँ खोलेंगे तो इसमें आपको दो प्रकार के पाउडर मिलेंगे, एक अल्कोहल होता है और एक जिब्रेलिक एसिड होता है। जो डिब्बी के जो अंदर होता है वो जिब्रेलिक एसिड होता है और जो उसके ढक्कन में होता है वो होता है अल्कोहल, जो सूखा हुआ अल्कोहल होता है। यदि इसमें अल्कोहल नहीं है तो आप 100 एम एल शराब भी ले सकते हैं। और दोस्तों आप शराब को एक छोटी सी कटोरी या छोटे से डिब्बे में लेकर उसमें आपको जिब्रेलिक एसिड का पाउडर घोलना है और उसको घोलने के बाद आपको वो पानी में मिलाना है। और इस प्रकार आपको फिर इसमें एन पी के जो 19 19 19 है या 20 20 20 है, जो भी आपने लिया है उसे अलग घोलकर जब आपको सारे पानी में मिलाना है और उस पानी में मिलाकर आप 200 लीटर पानी में घोलकर आपको अच्छी प्रकार से अपने गन्ने की फसल में स्प्रे करना है। और दोस्तों स्प्रे करने से पहले आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपके गन्ने के खेत में नमी का होना आवश्यक है। और दोस्तों यदि नमी नहीं है तो आप उसमें सिंचाई कर सकते हैं। और दोस्तों इस समय जो हमारे खेत की जो अवस्था है, जो फसल की अवस्था है, वो 80 से 90 दिन के होनी चाहिए, अर्थात उसमें पोरियाँ बननी शुरू हो जानी चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके गन्ने की लंबाई फटाफट बढ़ेगी। और दोस्तों लंबाई तो आपके जिब्रेलिक एसिड से बढ़ जाती है, लेकिन उससे पौधा कमज़ोर रहता है, तो इसलिए हमने इसमें एन पी के 19 19 का प्रयोग किया है। इसके प्रयोग करने से हमारे पौधे में मजबूती भी आएगी और उसका सर्वांगीण विकास होगा, कुल मिलाकर उत्पादन ज़्यादा मिलेगा। दोस्तों चलते चलते इस बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य आइए। और आज के वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में नए के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।